आज हम बनाएंगे ब्रोकोली मलाई टिक्का, जिसमें कि बिना तंदूर के ही हमने tandoori flavour दिया है। इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए ब्रोकोली मलाई टिक्का बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक ब्रोकोली। ब्रोकोली के डंठल को काट के हटा देंगे। अभी सबसे पहले हम ब्रोकोली के फ्लोरेट्स तोड़ लेते हैं। इसके बड़े-बड़े टुकड़े करेंगे ताकि टिक्का बनाने में आसानी हो। तो इसकी डंठल वैसे भी थोड़ी अलग-अलग होती है। पहले साइड वाले फ्लोरेट्स को तोड़ के हटा लेते हैं। उसके बाद ब्रोकोली का जो बीच का पार्ट बचेगा उसको हम चार टुकड़ों में कर लेंगे। आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ब्रोकोली के फ्लोरेट्स को साइड कर देते हैं। एक सॉसपैन में दो से तीन कप पानी डालकर गर्म होने रखते हैं। पानी में आधी छोटी चम्मच चीनी, चीनी डालने से ब्रोकोली का कलर चेंज नहीं होता है। एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाला है। नमक और नींबू का रस ब्रोकोली में फ्लेवर के लिए डाला है। पानी में जब उबाल आ जाए तब इसमें काट कर रखे हुए ब्रोकोली के टुकड़ों को डाल देंगे। गैस का फ्लेम फुल है। ब्रोकोली डालने के बाद पानी का उबाल बंद हो जाता है। जब इसमें वापस से उबाल आए तब ब्रोकोली को एक से दो मिनट और कुक करेंगे। दो मिनट से ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो ब्रोकोली के फ्लोरेट्स का भरता इसी में बन जाएगा। अब ब्रोकोली को एक छन्ने की सहायता से छान लेंगे और इधर तब तक दूसरे बर्तन में ठंडे पानी में पाँच से छः आइस क्यूब डाल के रखे हैं, जिसमें हम उबाले हुए ब्रोकोली को डाल देंगे। इससे ब्रोकोली का कुकिंग प्रोसेस तुरंत रुक जाएगा, साथ ही साथ इसका कलर ग्रीन बना रहता है। अब इसको भी साइड कर देते हैं। ब्रोकोली मलाई टिक्का के मैरिनेशन के लिए एक मिक्सी के जार में दस काजू, एक स्लाइस cheese, slice चीज़ के स्थान पे आप क्यूब चीज़ ले लें, आधी हरी मिर्च और एक से दो बड़ा चम्मच दूध डालकर सबका पेस्ट बना लेंगे। ब्रोकोली मलाई टिक्का को सफ़ेद रखना, इसलिए इसमें हम किसी भी कलर वाले मसाले का प्रयोग नहीं करेंगे। काजू, चीज़, हरी मिर्च और दूध के पेस्ट को एक बाउल में निकाल लेते हैं। दो घंटे पहले मैंने एक कप दही को छन्ने में डालकर hung curd बनाने रखा था। अभी बाउल में दो बड़े चम्मच hung curd डाल देंगे। अब मसालों में एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर या सफ़ेद मिर्च पाउडर डाल लें। एक चौथाई छोटी चम्मच नमक, नमक चीज़ में भी होता है इसीलिए कम ही डाला है। एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर और आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डाला है। एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और दो बड़े चम्मच क्रीम डाला है। इसमें मैंने amul cream का प्रयोग किया है।
अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इनका एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। बैटर बनने के बाद एक बार टेस्ट कर लें और अगर ज़रूरत हो तो नमक ऐड कर लें। इसमें आप चाहें तो एक बड़ा चम्मच अमूल बटर ऐड कर लें। बैटर रेडी है तो अभी हम broccoli का मैरिनेशन कर लेंगे। तो ठंडे पानी में जो broccoli रखा था उसको अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि उसका पानी निकल जाए, लेकिन इतना ही प्रेस करेंगे कि इसकी फ्लोरेट्स टूटे नहीं और उसको बैटर में डालते जाएंगे। आप डंठल की तरफ से पकड़ के प्रेस करेंगे तो इनके टूटने के चांसेस कम होते हैं। broccoli को प्रेस करके पानी निकाल कर बैटर में डालना ज़रूरी है। यदि ऐसा नहीं करेंगे तो बैटर में पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी और वो लिक्विड ही हो जाएगा। तो मैंने सारे broccoli पीसेस को बैटर में डाल दिया। अभी मैरिनेशन को broccoli के पीसेस पे अच्छे से लगा लेते हैं। ब्रोकोली मलाई टिक्का यदि आप सिर्फ broccoli से बनाना चाहते हैं, इस मैरिनेशन को ढककर एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दें और उसके बाद इसे तंदूर पे या तवे पे सेक लें। आपका ब्रोकोली मलाई टिक्का रेडी हो जाएगा। लेकिन मैं इसमें बाकी वेजिटेबल्स भी ऐड कर रही हूँ। वेजीज में मैंने एक प्याज के बड़े-बड़े टुकड़ों को डाला है, एक शिमला मिर्च बड़े-बड़े क्यूब्स में काटे हैं और एक टमाटर का बीज हटाकर इसको बड़े-बड़े क्यूब्स में काट के डाल लिया है। यदि आपके पास बेल पेपर्स हैं तो उनके भी क्यूब काट कर डाल लें, इससे ये कलरफुल दिखने में और भी अच्छे लगेंगे। वेजिटेबल्स मलाई टिक्का के न्यूट्रिशन वैल्यू को बढ़ाते ही हैं, साथ ही साथ ये इकोनॉमिकल भी हैं। अभी इन सभी को अच्छे से मैरिनेशन में मिक्स कर देते हैं। इधर 10 मिनट पहले मैंने एक कोयला को गैस पे गर्म होने रखा है। कोयला अच्छे से जल चुका है। अब बाउल में एक प्याज के बड़े टुकड़े को रखा है, इसमें जलता हुआ कोयला डाल देते हैं और इसके ऊपर एक बड़ा चम्मच मेल्टेड butter डाल देंगे, जिससे कि इससे बहुत तेज़ धुआं आएगा। अब इसको ढक देते हैं और इसको ऐसे ही एक घंटे के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि सभी सब्जियों में tandoori flavour आ जाता है। अब एक घंटे के बाद प्याज और कोयले के टुकड़ों को हटा देते हैं। इधर गैस पे एक पैन को गर्म होने रखा है और पैन के गर्म होने पे इसमें दो से तीन बड़ा चम्मच butter डाल देंगे। अब इसमें मैरिनेट की हुई सारी सब्जियों को डाल देंगे। यदि सब्जियों की क्वांटिटी ज़्यादा हो तो आप दो बैच में कर लें, लेकिन मेरे पास ज़्यादा क्वांटिटी नहीं है तो मैं सभी सब्जियों को एक बैच में ही फ्राई कर लूँगी। मैरिनेशन का जो पेस्ट बच गया है उसे पैन में ही डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम है। सभी सब्जियों को डालकर दो से तीन मिनट के लिए सिकने छोड़ देते हैं और तीन मिनट के बाद सबको एक बार पलट लेंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से सिक जाए। यदि आप तंदूरी broccoli टिक्का ओवन में बनाना चाहते हैं तो ओवन को पहले 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे प्रीहीट कर लें। उसके बाद प्री हीटेड ओवन में broccoli टिक्का को डालकर इसके ऊपर butter डालकर दोनों तरफ से 10-10 मिनट के लिए सेक लें।
दो तीन मिनट के बाद ब्रोकली मलाई टिक्का को फिर से पलट लेंगे और इसे इस तरह से पलट पलट कर इनके ड्राई होने तक सेक लेते हैं, जिसमें लगभग 10 से 12 मिनट का समय लग जाता है। ब्रोकली मैरिनेशन से पहले ही 50 टू 60 परसेंट कुक किया हुआ है, क्योंकि इसे हमने ब्लांच किया था। मलाई टिक्का को मीडियम फ्लेम पे सेकते हुए 12 मिनट हो गए और ये अच्छे से सीख गए तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। इधर एक बाउल में मैंने एक छोटे प्याज के लच्छे निकाल कर डाल दिए हैं। अब इसमें ब्रोकली मलाई टिक्का की सभी सब्जियों को डाल देंगे। अब इसमें एक बड़ा चम्मच मेल्टेड butter, आधी छोटी चम्मच chat masala और तीन से चार बड़े चम्मच amul cream डाल दिया है। सबको अच्छे से मिक्स करते हैं और ये ब्रोकली मलाई टिक्का बनके तैयार है। इसे गर्मा गर्म सर्व कर लें। ब्रोकली मलाई टिक्का को हरी चटनी या फिर धनिया पुदीने और दही की चटनी के साथ सर्व कर लें।